Mahatma Gandhi and the Indian National Movement. So ICSE class tenth. So Mahatma Gandhi and the Indian National Movement, ये टॉपिक समझने के लिए पहले हमें Mahatma gandhi का माइंडसेट समझ लेना होगा। Mahatma gandhi का माइंडसेट अगर समझ में आ जाता है तो Mahatma gandhi का स्टैंड भी समझ में आ जाएगा, जिस पर बहुत सारे क्वेश्चंस रेज किए जाते हैं कि जो डिबेटेबल क्वेश्चंस हैं इंडियन history के, कि उस सिचुएशन में Gandhi ji ने ऐसा क्यों किया या ऐसा क्यों नहीं किया। तो Mahatma gandhi का जो, अ, मेंटल मेकअप है पहले उसको समझ लेना होगा। पहली बात तो बाई प्रोफेशन वो बैरिस्टर हैं, लॉयर हैं Mahatma gandhi. दूसरी बात यह है कि Mahatma gandhi ने सिर्फ एक ही पर्सनैलिटी से अपना करस्पॉन्डेंस किया, letter correspondence, Leo Tolstoy. And Leo Tolstoy is a world famous humanitarian, मानवतावादी हैं। Mahatma gandhi की दो फेवरेट रिलीजियस बुक्स हैं, एक बाइबल और एक गीता, जिसको उन्होंने किसी ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियन या किसी ऑर्थोडॉक्स हिंदू से ज़्यादा अच्छी तरह समझा था। तो बाइबल से उन्होंने जो कुछ लिया है वो ह्यूमनिज्म है, लियो टॉल्स्टॉय से जो कुछ उन्होंने लिया है वो ह्यूमनिज्म है। और लियो टॉल्स्टॉय और Mahatma gandhi के बीच में बहुत सारी सिमिलैरिटीज़ थीं। उनके बिलीफ ऐसे थे कि दोनों ही इंस्पायर्ड थे महात्मा बुद्ध से, लाइट ऑफ एशिया। दोनों के आइडियल थे सोक्रेटिस। तो सोक्रेटिस टॉल्स्टॉय के भी आइडियल थे और सोक्रेटिस Mahatma gandhi के भी आइडियल थे। और सोक्रेटिस ने जहर पी लिया था, लेकिन ये एक्सेप्ट नहीं किया था कि मैं टीच करना बंद कर दूंगा। उन पर, सोक्रेटिस पर यह चार्ज था कि आप एथेंस के जो, अ, नौजवान लोग हैं उनको मिसगाइड कर रहे हैं। तो सोक्रेटिस ने वो जहर पीना पसंद किया था। तो Mahatma gandhi के जो आइडियल हैं वो सोक्रेटिस हैं, टॉल्स्टॉय के तरीके। और महात्मा जी जो, अ, अ, सबसे ज़्यादा इंस्पायर्ड हैं जिस बुक से, वो रस्किन की ऑन टू द लास्ट है बुक, ये, अ, वेस्टर्न फिलोसोफर हैं। इसके अलावा, अ, लियो, अ, जो, अ, फेमस जो the kingdom of God is within you, ये जो, अ, अ, फेमस आर्टिकल है, ये जो फेमस एसे है, इसको Gandhi ji ने अपनी लाइफ में पूरा अडॉप्ट किया है। तो Gandhi ji is associated with Mahatma Buddha, Gandhi ji is associated with Socrates, Gandhi ji is associated with Leo Tolstoy, Gandhi ji is associated with Ruskin. Gandhi ji का गन से कोई कनेक्शन नहीं है। तो Gandhi ji को जो लोग गन से कनेक्ट करके गलत सवाल उठाते हैं वहाँ पर, इसलिए मैंने ये बात क्लियर कर दी कि उनका माइंडसेट कैसा है। अब बात आती है कि Gandhi ji इस तरह की विचारधारा के व्यक्ति हैं। अब Gandhi ji का इंडियन पॉलिटिक्स में तब आना होता है फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के पहले और सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद तक, यानी between the wars and before the war and after the war, ये गांधी का पीरियड है। और इसके पहले क्या हो चुका है, इसके पहले जो मॉडरेट्स हैं वो इंडिया में एक पॉलिटिकल अवेयरनेस क्रिएट कर चुके हैं। अब सिचुएशन जिस समय Mahatma gandhi का इमरजेंस होता है नेशनल मूवमेंट में, पहले उसको समझना पड़ेगा, तभी गांधी का रोल समझ में आएगा। तो पहली बात तो ये है कि मॉडरेट्स इस समय एक पॉलिटिकल अवेयरनेस क्रिएट कर चुके हैं और एक कॉन्स्टिट्यूशनल लड़ाई शुरू हो गई है, कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म की डिमांड शुरू हो गई है। मॉडरेट से असर्टिव्स एग्रीड नहीं है, उनके तरीकों से एग्रीड नहीं है, उनकी डिमांड्स कुछ उनसे दो स्टेप ज़्यादा है। तो Gandhi ji आ रहे हैं इंडियन पॉलिटिक्स में जनवरी 1915 में। उनको गोखले, गोपाल कृष्ण गोखले साउथ अफ्रीका से कन्विंस करके ला रहे हैं और साउथ अफ्रीका वो गए थे दादा अब्दुल्ला का केस लड़ने 1893 से लेकर 1914 तक वो साउथ अफ्रीका में रहे और वहाँ पर उन्होंने बहुत लंबी लगाई लगी जो भारतीय वहाँ पर रहते थे, प्रवासी भारतीय जो इमिग्रेंट्स थे, मजदूर थे, उनके लिए लगाई लग रहे थे। नेटल इंडियन कांग्रेस उन्होंने बनाई, वहाँ पर लगाई किस तरह की लग रहे थे, कॉन्स्टिट्यूशनल लगाई। Gandhi ji का सिस्टम को रिप्लेस करने में यकीन नहीं था, सिस्टम को बेस्ट परफॉर्म कराने में यकीन था। यानी सिस्टम जो भी है, एग्जिस्टिंग सिस्टम जो भी है, उसका आइडियल क्या होना चाहिए, उसका आइडियल ह्यूमनिज्म होना चाहिए। तो जो बेस्ट पॉसिबल आइडियल हो सकता है वो Gandhi ji के समय में डेमोक्रेसी का था, जो जेम्स मिल का, लिबर्टी का, फ्रेंच रेवोल्यूशन का और अमेरिकन रेवोल्यूशन से जो आइडियल्स डेमोक्रेसी के निकले थे, Gandhi ji का उसमें पूरा बिलीफ था और इंग्लैंड डेमोक्रेसी को रिप्रेजेंट करता था। तो इसीलिए कभी भी ये बात ये बात आउट ऑफ क्वेश्चन है कि उन्होंने सीधे एंटी ब्रिटिश एटीट्यूड क्यों नहीं अपना लिया, क्योंकि Gandhi ji का कॉन्स्टिट्यूशनल तरीकों पर ही यकीन था। कारण कि वो वो बेस्ट तरीका डेमोक्रेसी का तरीका था, तो डेमोक्रेसी को बेस्ट परफॉर्म कराना चाहते थे वो। Gandhi ji का यकीन सिस्टम को रिप्लेस करके नया सिस्टम बनाने का नहीं था, पहली बात, इंपॉर्टेंट बात है। तो अब बात ये आती है कि Gandhi ji का जो पीरियड है वो वो पीरियड है जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर आने वाला है और फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के पहले इंडिया में पॉलिटिकल अवेयरनेस आ चुकी है। तिलक मेजर लीडर के रूप में इमर्ज हो चुके हैं। तिलक को Gandhi ji का फोर रनर कहा जाता है और तिलक ने मास मूवमेंट भी इंडिया में शुरू कर दिया है, लेकिन वो मास मूवमेंट महाराष्ट्र तक ही लोकलाइज्ड है। थोड़ा बहुत सुरेंद्रनाथ बनर्जी के एफर्ट से बंगाल में वो उसका कंसंट्रेशन हुआ है, चिदम्बरम पिल्लई मद्रास में छोटे छोटे पॉकेट्स हैं, लेकिन ऑल इंडिया मास मूवमेंट नहीं जनरेट हुआ है।
क्या फ़र्क आने वाला है गांधी के पहले और गांधी के बाद? गांधी के पहले ये लिखा है फेमस हिस्टोरियन पणिक्कर ने कि वो यूनियन जैक था जिसने इंडिया को एक कर दिया था, और गांधी जी के पीरियड में ये बात हो गई कि वो खादी थी जिसने इंडिया को एक कर दिया था। ये हिस्टोरियंस की लैंग्वेज में फ़र्क आ गया है। तो यही फ़र्क गांधी ने क्रिएट किया है इंडिया में। तो अब आप बात को समझना, यूनियन जैक को खादी ने रिप्लेस कर लिया। तो अब बात को समझना है कि गांधी जी ने आखिर किया क्या। देखिए, असर्टिव्स, असर्टिव्स का रोल बिल्कुल क्लियर है कि वो मास से कनेक्टेड हैं, वो ज़्यादा सेक्रीफाइस करने के लिए तैयार हैं, लेकिन चाहे लाला लाजपत राय हों, चाहे बिपिन चंद्रपाल हों और चाहे गोपाल, चाहे बाल गंगाधर तिलक हों, वो ऑल इंडिया मूवमेंट तो नहीं क्रिएट कर सके। उसके बाद एनी बेसेंट का होम रूल लीग भी सक्सेसफुल नहीं रहा, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म से वो सेटिस्फाइड हो गई। अब जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर है, उस फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में भारत में जो एक युवा क्रांतिकारी हैं, जो जिनका यकीन इस बात में है कि हम इस सरकार को रिप्लेस कर सकते हैं, हम हम पिस्तौल और बंदूक की राजनीति कर सकते हैं, यानी कि हम इंडियन जो ब्रिटिश गवर्नमेंट है उसको रिप्लेस कर सकते हैं। तो इस विचारधारा से गांधी जी सहमत नहीं थे, क्योंकि उनका ये हिंद स्वराज में उन्होंने बहुत ठीक से बात लिखी है कि ये उनका ठोस मानना था कि इंडियन पीपल में इतनी पावर नहीं है, इतने गन का पावर नहीं है कि वो ब्रिटिशर्स को बाई फोर्स हटा सके। इसीलिए अंत तक उनका सुभाष बोस के साथ क्लैश रहा कि जो है वो हमेशा सुभाष बोस की तारीफ़ करते रहे पब्लिकली, लेकिन वो अंदरूनी बात कुछ भी हो लेकिन पब्लिकली तारीफ़ करते रहे। तो बात यह है कि उनका ऐसा मानना था कि गन से आप ब्रिटिशर्स को अपोज नहीं कर पाएंगे क्योंकि उनकी पावर हमसे बहुत ज़्यादा है, तो फिर क्या रास्ता है? ये वही रास्ते गांधी जी ने ढूंढे। तो कॉन्स्टिट्यूशनल तरीके से लड़ना है, सिस्टम को बेस्ट परफॉर्म कराना है। तो सिस्टम को बेस्ट परफॉर्म कराने के लिए क्या करना पड़ेगा? पहले तो सिस्टम को कॉपरेट करना है, ताकि अगर सिस्टम सच में ईमानदार है तो हमको उसका रिजल्ट दे देगा। यही गांधी जी ने कर किया। 1915 में आए और आकर के फर्स्ट वर्ल्ड वॉर चल रहा था, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर 16 में शुरू हो गया और उसके बाद ऐसा ऐसा आ, समझ में आया कि ब्रिटिशर्स प्रॉब्लम में हैं, तो उन्होंने ये सभी से कहा कि भाई ये प्रॉब्लम में है तो इनको सपोर्ट करना चाहिए, बदले में हमको कुछ ना कुछ मिलेगा। तो गांधी जी पर जो पहला क्वेश्चन उठाया जाता है कि वो ब्रिटिशर्स से मिले हुए थे, ये क्वेश्चन मीनिंगलेस है। वो कभी मिले हुए नहीं थे, वो सिस्टम को इंडियंस के फेवर में परफॉर्म कराना चाहते थे। तो इसलिए उन्होंने ये कहा था कि भारतीयों को जो है वो अंग्रेजी सेना में भर्ती हो जाना चाहिए और भर्ती होकर के वो कॉल दी उन्होंने कि बहुत सारे नौजवानों को भारतीय ब्रिटिश सेना में भर्ती होना चाहिए और भर्ती होकर के उनका साथ देना चाहिए। बहुत बहुत से लोग गांधी जी के आह्वान पर भर्ती भी हुए और भर्ती हुए, शहीद भी हुए और ब्रिटिशर्स ने उसके बदले में मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म दिए भी। लेकिन अब पॉइंट ये है कि जो दिया गया उससे सेटिस्फाइड गांधी जी नहीं हुए। क्यों?
क्योंकि साथ में ऐसी बहुत सारी चीज़ें हो गई जो जिन्होंने इंडियन फ्रीडम को सप्रेस कर दिया। क्योंकि तिलक भी बहुत सारी फ्रीडम की मांग कर रहे थे। फ्रीडम मतलब हैबियस कार्पस की freedom, right to freedom of speech, जो जो मॉडरेट्स भी डिमांड करते चले आ रहे थे। और बाद में नेहरू रिपोर्ट में तो जाकर के हमने उन्नीस उन्नीस फ्रीडम मांगी कि उन्नीस तरह की स्वतंत्रता होनी चाहिए। आज हमारे संविधान में भी इतनी नहीं है जितनी हम स्वतंत्रता संग्राम के समय मांग रहे थे। तो इतनी फ्रीडम हम मांग रहे थे। तो Gandhi ji को ऐसा समझ में आया कि, कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद हमारी फ्रीडम रॉलट एक्ट से सप्रेस कर दी गई है। तो फिर उन्होंने सहयोग से असहयोग शुरू किया, वो सहयोगी से असहयोगी हो गए। तो Gandhi ji का जो इंडियन पॉलिटिक्स में पहला टर्न है, सहयोगी से असहयोगी होना, यानी कोऑपरेटर से नॉन कोऑपरेटर होना, ये Gandhi ji का इंडियन पॉलिटिक्स में पहला मूव है। और देखिए जब वो आए हैं तो उन्होंने सीधे नेशनल पॉलिटिक्स नहीं शुरू कर दी है। सबसे पहले Gandhi ji ने मास से जुड़ने की कोशिश करी। तो चंपारण का जो मूवमेंट है वो फेमस है। राजेंद्र प्रसाद चंपा बिहार के लीडर थे और इसके अलावा बहुत सारे लोकल लीडर्स थे। उन्होंने Gandhi ji को इनवाइट किया कि चंपारण में आप आइए। तो ये Gandhi ji का पहला जो है मूवमेंट था। वहाँ पर जाकर उन्होंने एक लोकल एक्सपेरिमेंट किया। ऐसे ही एक्सपेरिमेंट वो साउथ अफ्रीका में करते रहे थे। वहाँ पर एक्सपेरिमेंट क्या किया कि जो नील की खेती होती थी, तो नील की खेती देखिए ब्रिटिशर्स के भी फ़ायदे में थी और किसानों के भी फ़ायदे में थी। ऐसा नहीं था किसानों को फ़ायदा नहीं था। जिस साल फसल अच्छी होती थी उस साल उनको अच्छे दाम मिलते थे, लेकिन जिस साल फसल अच्छी नहीं होती थी उस साल किसानों के पास खाने का अनाज भी नहीं होता था। तो इसलिए इसको ख़राब कहा गया है। तो ये कहना कि कोई ज़बरदस्ती किसी से खेती नहीं करवा सकता है। नील की खेती अगर भारतीय किसान कर रहे थे तो इसलिए कर रहे थे कि उनको फ़ायदा भी था, लेकिन बहुत सारे सालों में उनको नुकसान था। तो ये जो प्रेशर, तो बहुत सारे किसान इस बात के लिए तैयार नहीं थे कि हमको हमको जो जब मानसून अच्छा नहीं होगा तो हमको प्रॉब्लम होगी, तो वो इस बात के लिए एग्रीड नहीं थे कि हमको अपना जो है तीन बटे बीस भाग में जो है नील की खेती करनी है। तो उस और वो ज़बरदस्ती ब्रिटिशर्स को वो सामान अच्छे रेट पर इंटरनेशनल मार्केट में बिकता था, तो इसलिए ब्रिटिशर्स उसको फोर्स करते थे कि नहीं आप करिए। तो ब्रिटिशर्स को के फोर्स को ख़त्म करने के लिए Gandhi ji को ऐसा समझा गया कि ये एक बड़े लीडर हैं और ये साउथ अफ्रीका से आए हैं और साउथ अफ्रीका में इन्होंने कॉन्स्टिट्यूशनल लड़ाई करके वहाँ पर जो रजिस्ट्रेशन एक्ट था उसको पास करा लिया। तो बहुत बड़ी बात मानी गई कि रेशियल रेशलिज्म के खिलाफ इन्होंने बहुत बड़ी जंग जीत ली है। तो वो जंग जीत करके वो यहाँ पर आए थे और जब आए थे तो उनको बुलाया गया बिहार में। और बिहार में जब वो गए तो वहाँ पर जाकर उन्होंने उनको जिला प्रशासन ने रोकने की कोई कोशिश नहीं करी, क्योंकि किसी को बिलीफ नहीं था कि कुछ करा पाएंगे। Gandhi ji ने जाकर के वहाँ पर थोड़ा सा स्टडी किया, अनशन किया और डिमांड किया। और डिमांड करने के बाद डिमांड करने के बाद आपस में ब्रिटिशर्स और किसानों के बीच में एक समझौता करवा दिया। ये समझौता करवा दिया। लोग कहते हैं कि Gandhi ji, जैसे एक, एक फेमस इतिहासकार जूडिथ ब्राउन, उन्होंने लिखा है कि वो कॉन्ट्रैक्टर ऑफ द कॉन्ट्रैक्टर्स थे। ऐसा नहीं, Gandhi ji कॉन्ट्रैक्टर नहीं थे। Gandhi ji सिस्टम को बेस्ट परफॉर्म कराना चाहते थे। तो बेस्ट परफॉर्म कराना चाहते हैं तो वो किसी से लेकर किसी को कुछ दे रहे हैं। ज़्यादा प्रेशराइज करेंगे तो ब्रिटिशर्स पास पावर ज़्यादा है। क्या किसान यहाँ पर रिवोल्ट करने के लिए तैयार हैं? क्या किसान अपनी खेती छोड़ने के लिए तैयार हैं? किसान क्या जेल जाने के लिए तैयार हैं? कोई नहीं तैयार है अभी। इसलिए Gandhi ji ने दोनों के बीच एक समझौता करवाया। तो चंपारण Gandhi ji का एक सफल सत्याग्रह था।
Gandhi ji का एक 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 सफल सत्याग्रह चंपारण था। और Gandhi ji का पॉलिटिकल गुरु तो सबको मालूम है गोपाल कृष्ण गोखले, लेकिन Gandhi ji का स्पिरिचुअल गुरु बहुत कम लोगों को शायद मालूम होगा, रायचंद भाई। अब ये जो रायचंद भाई हैं, इनके बहुत करीब Gandhi ji रहे हैं और इनकी और ये बड़े बिजनेसमैन थे, इनकी लाइफ को बहुत ध्यान से Gandhi ji ने देखा है और Gandhi ji की स्पिरिचुअलिटी बहुत कुछ उन्होंने यहाँ से एक्वायर करी है। तो पहली बात तो Gandhi ji स्पिरिचुअल व्यक्ति हैं। दूसरी बात, Gandhi ji पर गीता का इफेक्ट है। जिस पर गीता का इफेक्ट हो वो डरपोक व्यक्ति नहीं हो सकता है। बहुत लोग कहते हैं कि अहिंसा और ये सत्याग्रह ये सब कमज़ोर लोगों के वेपन्स हैं। नहीं, ये सब जिसके ऊपर गीता का इफेक्ट हो तो Gandhi ji को मैं तो कंपेयर करूंगा भीष्म से, आगे देखेंगे बात को। तो चार्जेस भीष्म पर भी हैं और चार्जेस Gandhi ji पर भी होने हो, हो, हैं, तो कोई आश्चर्य की बात नहीं है। तो बात यह है कि चंपारण चंपारण का जो जो सत्याग्रह है Gandhi ji का, सत्याग्रह क्या है? सत्य के आग्रह करना, मतलब जो सच बात है उस सच बात के लिए माने फैक्ट को सामने लाया जाए, स्टडी किया जाए कि सच में किसान प्रॉब्लम में है, प्रॉब्लम में है तो आप सॉल्यूशन निकालिए, सॉल्यूशन निकालने के लिए आप कॉम्प्रोमाइज़ करिए, सेक्रीफाइस करना पड़ेगा आपको, आपको सेक्रीफाइस करना पड़ेगा। और ये सेक्रीफाइस Gandhi ji ने बीच में पढ़कर करवाया, अगर Gandhi ji बीच में नहीं पढ़ते तो सेक्रीफाइस नहीं होता। ऐसा ही उन्होंने अहमदाबाद में भी किया नेक्स्ट ईयर, इसके बाद ऐसे उन्होंने खेड़ा में भी किया। तो ये जो तीन सत्याग्रह Gandhi ji के हैं, तो अहमदाबाद में मिल मजदूर हैं, खेड़ा में जो है किसान हैं। तो ये सारे के सारे जो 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 ये केसेस हैं, इन केसेस में ये समझ में आ गया कि Gandhi ji जहाँ भी पब्लिक के फेवर में जाते हैं कुछ ना कुछ पब्लिक को दिला देते हैं। अब यहाँ पर बहुत से लोग क्वेश्चन उठाते हैं कि Gandhi ji कुछ ना कुछ क्यों दिलाते, बहुत कुछ क्यों नहीं दिलाते? अरे बहुत कुछ कैसे दिला सकते हैं? ब्रिटिश गवर्नमेंट के पास अनलिमिटेड पावर है। क्या हमारे किसान, क्या हमारे मजदूर, क्या हमारा मध्यम वर्ग, क्या हमारा दुकानदार, क्या हमारा बेरोजगार नौजवान, क्या हमारा जो जो क्लर्क लेवल का व्यक्ति है, वो ब्रिटिश सरकार से बिल्कुल बाई गन अपोज करने के लिए तैयार है? और ऐसा Gandhi ji ने बहुत बार कहा है कि अगर अभी आज मैं कहूं कि आप बंदूक गोली खान यहाँ चलेंगी, आप आएंगे मेरे साथ, तो एक भी व्यक्ति मेरे साथ तैयार नहीं होगा। तो पहली बात तो Gandhi ji का जो टूल है वो सत्याग्रह है, और सत्याग्रह की जो पावर है वो अहिंसा से आती है। यानी कि अपनी बात को अपनी बात को फोर्सफुली कहना, अच्छे तरीके से, स्पष्ट तरीके से, पहले सच को जान लेना और फिर उस सच का आग्रह करना। और जब आप सच का आग्रह करेंगे तो बहुत ज़्यादा उसका रेजिस्टेंस हो नहीं सकता है, क्योंकि सच तो सामने आएगा ही और बेसिकली सच ही सर्वाइव करता है। तो ये जो सत्याग्रह है ये Gandhi ji के जो मैंने पहले बताया कि उनके सोर्स ऑफ इंस्पिरेशन क्या है, वहाँ से लिया गया है। दूसरा Gandhi ji का जो अहिंसा है ये महात्मा बुद्ध से लिया गया है, जो लाइट ऑफ एशिया है अर्नल्ड का, वहाँ से लिया गया है। तो Gandhi ji ने जो अहिंसा है, और अहिंसा का मतलब अहिंसा तो वही कर सकता है जो बहुत ज़्यादा बहादुर हो, कि आपके ऊपर डंडे पड़ रहे हैं और आप पलट कर जवाब नहीं दे रहे, इससे बड़ी बहादुरी क्या हो सकती है? ये बहुत बड़ी बहादुरी है। धरसना का सत्याग्रह था, वेब मिलर अमेरिकी पत्रकार था, उसने लिखा है कि दुनिया में मैंने ऐसा सीन आज तक नहीं देखा कि पुलिस लाठी चार्ज कर रही थी, महिलाओं की भीड़ आती थी, डंडे खाकर बेहोश हो जाती थी और उनको पीछे ले जाया जाता था, और फिर अगली अगली कतार आती थी, फिर डंडे पड़ते थे और फिर वो पीछे चले जाते थे। तो ऐसी बहादुरी गोली पर गोली चलाने से ज़्यादा बहादुरी ये है कि दूसरा आप पर प्रहार करता जा रहा है और आप लगातार आग्रह कर रहे हैं कि नहीं आप गलत हैं, हम सही हैं, आप गलत हैं, हम सही हैं, आप गलत हैं, हम सही हैं। तो ये है सत्याग्रह। तो इसके लिए बहुत मेंटल पावर चाहिए, इसके लिए बहुत स्पिरिचुअल पावर चाहिए। Gandhi ji was a spiritual person. तो बेसिकली ये जो, जो, ये जो चीज़ है, ये जो धरसना का सत्याग्रह का मैंने एग्जाम्पल दिया, ये और ये शराब के खिलाफ हो रहा था, शराबबंदी के लिए हो रहा था, और ये सरोजिनी, सरोजिनी नायडू और बहुत सारे लोग इस, इस सत्याग्रह में शामिल भी थे। तो बेसिकली ये Gandhi ji की पावर है। अब बात आती है कि ये जो चंपारण, खेड़ा और अहमदाबाद के सत्याग्रह हैं, ये सफल हुए और पब्लिक को ये बिलीफ हो गया कि Gandhi ji जब कभी भी पब्लिक के बीच में जाते हैं तो कुछ ना कुछ पब्लिक को दिलवा देते हैं। इसके अलावा ये जो सिचुएशन बदल रही थी, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर की सिचुएशन आई। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद रॉलट एक्ट आया। रॉलट एक्ट को Gandhi ji ने बिल्कुल पसंद नहीं किया, क्योंकि Rowlatt Act against the freedom था, क्योंकि इसमें तो न वकील न दलील न अपील जैसी बात थी, सीधे उठाकर किसी को भी जेल के अंदर डाला जा सकता था। तो रॉलट एक्ट के अगेंस्ट Gandhi ji ने तुरंत माइंडसेट कर लिया कि ये गवर्नमेंट तो बेस्ट परफॉर्म करने वाली नहीं है इंडियंस के फेवर में। Gandhi ji बहुत अच्छी तरह समझते थे ना, दादा भाई नौरोजी की ड्रेन ऑफ वेल्थ को भी समझते थे, Gandhi ji ये भी समझते थे किस तरह से हमको, हमको कॉलोनी बनाया गया है, और Gandhi ji के दिमाग में ये भी बिल्कुल क्लियर था कि किस तरह से हमको मैक्सिमम मिल सकता है। तो मैक्सिमम फॉर द इंडियंस, इसके लिए फाइट हो रही थी और मिनिमम लॉस के साथ। तो अब बात यह आई कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ और फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में बहुत अच्छा मौका मिल गया खिलाफत का। खिलाफत मूवमेंट टर्की के खलीफा के अगेंस्ट था कि, अ, टर्की के खलीफा के अगेंस्ट ब्रिटिशर्स थे और उसको, अ, पावर पर नहीं रहने दे रहे थे। तो जब पावर पर नहीं रहने दे रहे थे तो Gandhi ji को ये बहुत बढ़िया मौका मिल गया। Gandhi ji ने, अ, विद द ब्रिटिश, जो है मुस्लिम्स को साथ लेने के लिए, अ, अ, ऑल इंडिया खिलाफत कमेटी के वो चेयरमैन चुन लिए गए। तो उन्होंने ये सोचा कि हिंदूज़ और मुस्लिम्स एक साथ रहें। अब Gandhi ji पैगंबर मोहम्मद से भी प्रभावित थे, बहुत सारे, बहुत इफेक्ट था उनके ऊपर पैगंबर मोहम्मद का। इस्लाम को वो किसी ऑर्थोडॉक्स मुस्लिम से भी अच्छा समझते थे। तो Gandhi ji ने रिलीजन्स की बहुत गहरी स्टडी करी थी, कंपैरेटिव रिलीजन्स की। तो ऐसी कंडीशन है कि जो, जो पहला मूवमेंट था, जो ये जो पहला मूवमेंट था, ये जो non cooperation movement था, नॉन कॉपरेशन को उन्होंने खिलाफत से अटैच कर दिया और उनका जो उनका उनके दिमाग में जो बात थी कि इससे इंडिया का मास कनेक्टेड हो जाएगा। देखिए तिलक इतने पॉपुलर इसीलिए थे क्योंकि मास से कनेक्टेड थे और Gandhi ji के फॉरेनर थे। Gandhi ji ने पहली बार मास से कनेक्शन स्टार्ट किया। ये जो मास से कनेक्शन स्टार्ट किया ना, पब्लिक से कनेक्शन स्टार्ट किया, तो non cooperation movement शुरू किया। नॉन कॉपरेशन में ये कहा गया कि नॉन कॉपरेशन के दो एस्पेक्ट थे। पहली बात तो ये है कि इसमें एक स्वदेशी का एस्पेक्ट था और मतलब एक तो बाइकआउट करना था हमको, नंबर वन, किसका? ब्रिटिश चीज़ों का। बाइकआउट क्यों करना था? क्योंकि इंडियन जो, जो इकोनॉमिक एक्सप्लॉयटेशन हो रहा था, अगर फॉरेन गुड्स का बाइकआउट नहीं करेंगे तो हमारा अपना स्वदेशी चलेगा नहीं। तो Gandhi ji ने पहली बात यह है कि बाइकआउट फॉरेन गुड्स, फॉरेन कपड़ों के बाइकआउट की बात करी। अब फॉरेन कपड़ों के बाइकआउट की बात ऐसी करी कि 50% से ज़्यादा ब्रिटिश कपड़ों का इंपोर्ट भारत में कम हो गया। सिंपल सी बात है कि आप फॉरेन गुड्स को छोड़ दीजिए और फॉरेन गुड्स को छोड़ करके उनकी होली जला दीजिए और उनके बदले में आप खादी पहनिए। तो खादी से क्या फ़ायदा होगा? खादी हमारे उसी चरखे चरखे करघे का को रिप्रेजेंट कर रहा है जिसको जिसको तोड़ करके, जिसको जिसको डिमोलिश करके इंडिया में ब्रिटिश इंडस्ट्री आई थी। तो ये सिंबल सिंबल था खादी। ये जो खादी था और ये चरखा था, ये Gandhi ji का सिंबल था अगेंस्ट द ब्रिटिश कॉलोनिज्म। तो ब्रिटिश कॉलोनिज्म के अगेंस्ट लड़ने का ये एक सिंबल था। तो इस तरीके से Gandhi ji के जो नॉन कॉपरेशन था उसके दो प्रोग्राम थे, एक तो उसका कंस्ट्रक्टिव प्रोग्राम था और एक बाइकआउट का प्रोग्राम था। तो ये जो नागपुर की कमेटी थी, ना, नागपुर का सेशन था, उसमें नॉन कॉपरेशन के लिए कहा गया कि भाई नॉन कॉपरेशन करना पड़ेगा, क्योंकि हमने जो कांग्रेस का सेशन जो हुआ था नागपुर में, उसके बाद ये डिसाइड किया गया कि हमको non cooperation movement चलाना पड़ेगा, क्योंकि जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में सोचा गया था वैसा तो कुछ हुआ नहीं, और वैसा कुछ हुआ नहीं तो उसके बाद ऑब्वियसली ये ऐसे स्टेप्स लेने थे कि जिनसे प्रेशर क्रिएट हो सके और एक मास मूवमेंट क्रिएट हो, क्रिएट हो सके, और मास मूवमेंट क्रिएट होकर के ब्रिटिश गवर्नमेंट पर प्रेशर पड़ सके और उनसे कहा जा सके कि हम ये डिजर्व करते हैं कि हमको फ्रीडम मिलना चाहिए, हमको स्वराज मिलना चाहिए, आपके कॉमनवेल्थ में रह के या आपके कॉमनवेल्थ से बाहर। ये बात तिलक भी कह चुके थे, ये बात दादा भाई नौरोजी ने भी मन से कह दी थी कलकत्ता में, और ये बात Gandhi ji भी कह रहे हैं। तो Gandhi ji ऐसा नहीं है कि सोच नहीं पा रहे हैं अभी कि भारत को अंग्रेजों से मुक्त होना चाहिए, वो जानते हैं कि इसके स्टेप्स हैं, वो स्टेप्स पर चल रहे हैं। तो ये जो असहयोग आंदोलन शुरू हुआ ये पहली बार पूरे इंडिया में फैल गया। बंगाल मूवमेंट पूरे इंडिया में नहीं फैला था, तो ये पहली बार पूरे इंडिया में फैल गया। और पूरे इंडिया में इसमें बहुत सारा जो क्लास था, भारत के नौजवान थे, जो दूसरी विचारधारा के भी थे, जो क्रांतिकारी विचारधारा के भी थे, जो बम पिस्तौल की राजनीति करने वाले लोग भी थे, वो भी सब Gandhi ji के साथ इस मूवमेंट में शामिल हो गए, क्योंकि इसको बहुत ज़बरदस्त पब्लिक का सपोर्ट मिल रहा था। अब जब इस मूवमेंट में सब के सब शामिल हो गए तो बेसिकली पूरे भारत में ये, ये एक तरीके से ब्रिटिशर्स की इकोनॉमिक, इकोनॉमिक लॉस हो रहा था बुरी तरीके से, और इकोनॉमिक लॉस हो रहा था, साथ में स्वदेशी चल रहा था। तो स्वदेशी और स्वदेशी एजुकेशन, तो इसी समय पर बहुत सारे काशी विद्यापीठ है, डॉक्टर जाकिर हुसैन का जामिया है, तो ये सारे जो यूनिवर्सिटीज़ हैं ये इसी समय खुले। और खुलने के बाद नेशनल एजुकेशन, स्वदेशी, बाइकॉट, ये सारे प्रोग्राम्स एक साथ चलाए गए और पूरे इंडिया में ऐसा माहौल बना जो इसके पहले कभी नहीं था। वुमेन जो आज तक नेशनल मूवमेंट में कभी नहीं जुड़ी थी वो इस मूवमेंट में जुड़ गई। तो Gandhi ji इस बात को अच्छी तरह समझ रहे थे कि कॉन्स्टिट्यूशनल मूवमेंट बिना मास के सपोर्ट के नहीं चलाया जा सकता है। तो मास का सपोर्ट वो ले रहे थे और मास का सपोर्ट लेने के लिए उन्होंने जो सिंबल चुने थे वो सिंबल बिल्कुल सिंपल था। घर पर आप चरखा चलाइए और चरखा चलाकर खादी बनाइए। खादी आपकी उसी ड्रेन ऑफ वेल्थ के अगेंस्ट सिंबल है जिसको मॉडरेट्स बताते चले आ रहे थे। खादी भारत की गुल, खादी भारत की गुलामी के अगेंस्ट सिंबल है। तो और, और ये जो हम बाइकआउट कर रहे हैं ये भारत की गुलामी का सिंबल है। तो Gandhi ji तो Gandhi ji के जो प्यारे लाल जो सचिव थे उन्होंने लिखा है कि Gandhi ji का तो काम यही था कि वो ट्रेन से एक स्टेशन पर उतरते थे, कल कपड़ों को होली जलवाते थे, फिर अगले स्टेशन पर चले जाते थे। तो बेसिकली ये काम शुरू किया। लेकिन बहुत सारे बहुत सारे लीडर्स इस समय इमर्ज हुए नेशनल मूवमेंट में। मोतीलाल नेहरू, सी आर दास, ये तो सब Gandhi ji के बराबर के कद के लोग थे। तेज बहादुर सप्रू, एन सी केलकर, उस समय इनका कद Gandhi ji के लगभग बराबर माना जाता था। जवाहरलाल नेहरू और ये सारे लोग अभी अभी उम्र में छोटे थे। ये नई जनरेशन, राजेंद्र प्रसाद, ये सुभाष चंद्र बोस, ये नई जनरेशन पैदा हो रही थी जो अभी Gandhi ji से बहुत छोटे थे उम्र में। तो अब ये सब लोग भी उसी मूवमेंट में एक तरीके से इन्वॉल्व हैं और ये सोच रहे हैं कि किस तरीके से हम, ये सब नौजवान लोग हैं, अभी सोच रहे हैं कि किस तरीके से हम इस इस मूवमेंट में पार्टिसिपेट कर लें। उन्होंने पार्टिसिपेट किया, लेकिन जैसा कि मैंने पहले ही क्लियर कर दिया है कि Gandhi ji के आइडियल कौन थे? महात्मा बुद्ध। Gandhi ji के आइडियल कौन थे? सुकरात। Gandhi ji कभी भी कंप्रोमाइज़ नहीं करते थे। गलती हो गई भीड़ से, कहाँ पर? गोरखपुर में, चौरी चौरा में। क्या गलती हो गई? Gandhi ji ने यह नहीं कहा था कि अंग्रेजों की पुलिस चौकी को आग लगा के तुम पुलिस वालों को जला दो। उन्होंने बाईस पुलिस वालों को आग लगा दी, जला दिया। तो ये बताइए कि Gandhi ji अगर इसको अलाउ करते, चौरी चौरा के इंसिडेंस को अलाउ करते, तो फिर तो वायलेंस अनियंत्रित हो जाता, और वायलेंस अनियंत्रित हो जाता तो फिर क्या ब्रिटिश सरकार ने अठारह सत्तावन का विद्रोह दबा दिया? ये क्या होता? ये भी दबा दिया जाता। Gandhi ji इस बात को अच्छी तरह समझते थे कि अगर अगर ये मास मूवमेंट मेरे हाथ से निकल गया, अगर ये नॉन वायलेंट नहीं रह गया, तो गोलियों का सामना हम करने की स्थिति में है ही नहीं। तो ऐसी स्थिति में जो चौरी चौरा का इंसिडेंस था, गोरखपुर में गोरखपुर में इंसिडेंस हुआ और गोरखपुर में एक भीड़ थी जो एक थाने पहुंची और प्रोटेस्ट कर रही थी कि आपने शराब की दुकान पर धरना दे रहे एक व्यक्ति को गिरफ्तार कर लिया और जब उनको संतोषजनक जवाब नहीं दिया दिया गया तो उन्होंने एक थाने में आग लगा दी और उसमें बाईस पुलिस वालों को जला दिया। अब पुलिस वालों को जला दिया तो Gandhi ji ने कहा कि इसका मतलब ये नहीं है कि वो अंग्रेजों से उनको बड़ी सिम, लोग चार्ज लगाते हैं, अंग्रेजों की बड़ी सिंपैथी थी, अंग्रेज मर गए तो उन्होंने मूवमेंट स्थगित कर दिया, ऐसा नहीं है। इसमें बात यह है कि Gandhi ji को ये समझ में आया कि पब्लिक अभी नॉन वायलेंस में ट्रे, ट्रेंड नहीं है, क्योंकि नॉन वायलेंस में ट्रेनिंग होने के लिए बहुत सारा मनोबल होना चाहिए। वायलेंस करना सबसे ईजी काम है, नॉन वायलेंट होना डिफिकल्ट काम है। तो Gandhi ji को ये समझ में आया कि अभी पब्लिक को बहुत सारा कंस्ट्रक्टिव प्रोग्राम करना पड़ेगा, बहुत सारा बहुत सारा बहुत सारा ऐसा काम करना पड़ेगा, मेंटल मेकअप करना पड़ेगा। इसीलिए उन्होंने इसलिए उन्होंने जो non cooperation movement था उसको सस्पेंड कर दिया। और non cooperation movement suspend करने के ऊपर Gandhi ji के ऊपर बहुत सारे क्वेश्चन मार्क उठाए जाते हैं। सुभाष बोस ने भी क्वेश्चन उठाया कि जब सारा देश, जवाहरलाल नेहरू ने भी क्वेश्चन उठाया कि सारा देश जब बिल्कुल स्वतंत्रता के कगार पर खड़ा हुआ था, Gandhi ji ने मूवमेंट को बंद कर दिया। और आज तक ये क्वेश्चन उठाया जाता है कि Gandhi ने मूवमेंट क्यों बंद कर दिया। मूवमेंट इसलिए सस्पेंड कर दिया क्योंकि उसके रिजल्ट Gandhi ji बेहतर समझते थे। अगर मूवमेंट नहीं सस्पेंड किया जाता तो वायलेंस बहुत ज़्यादा बढ़ता जाता, और वायलेंस बढ़ता जाता तो ब्रिटिश ब्रिटिश गवर्नमेंट के पास जिस जो वर्ल्ड वॉर लग रही थी वो हमारी निहत्थी पब्लिक को मारने के लिए बहुत कैपेबल थी, उसके पास बहुत पावर थी। इसके पहले बीच में एक इंसिडेंस था जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसको मैंने ऐड कर लूँगा अपनी बात में कि जलियांवाला बाग का इंसिडेंस हुआ था जिसने Gandhi ji के दिमाग को बहुत तेज डाइवर्ट किया था, क्योंकि Gandhi ji सहयोगी से असहयोगी बन गए थे। कैसे बन गए थे? एक तो रॉलट एक्ट, दूसरा जलियांवाला बाग। जलियांवाला बाग में देखिए, एक तो ब्रिटिश स्टैंड था। देखिए, हम तो इंडियन हैं, हमारी नज़र में तो हर तरह से गलत है, लेकिन आप ब्रिटिश पॉइंट ऑफ व्यू भी सुन लीजिए। ब्रिटिश पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि उस समय मार्शल लॉ पंजाब में लगा हुआ था, पंजाब में मार्शल लॉ लगा हुआ था, और जब मार्शल लॉ लगा हुआ था तो जो सभा करी गई जलियांवाला बाग में, वो सरकार से परमिशन लेकर नहीं करी गई, इसलिए सरकार ने गोलियां चला दी। इसीलिए सरकार ने फिर जनरल डायर को ब्रिटिश, ब्रिटिश, मैं इसको ये नहीं कह रहा कि उन्होंने सही किया, मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ ब्रिटिश स्टैंड क्या है वो सुन लीजिए। कि बहुत सारे लोग ऐसे बोलते हैं कि जो जनरल डायर है उसको बाद में ब्रिटिश सरकार ने सम्मानित किया और उसको लॉयन का टाइटल दिया गया और ये दिया गया। तो उन्होंने ये पॉइंट रखा कि जिन्होंने कानून को ब्रेक किया, जिन्होंने कानून को ब्रेक किया उनके ऊपर हमने गोलियां चलाई। गोलियां चलाना गलत था, गोलियां चलाना गलत ना होता तो फिर Gandhi ji भी सहयोगी से असहयोगी ना बनते। हम भी कह रहे हैं गलत था, किसी को ये पसंद नहीं है कि इस तरीके से निहत्थे लोगों के ऊपर गोलियाँ चलाई जाएँ, वो हमारे स्वतंत्रता संग्राम का बहुत बड़ा एक सिंबल है, वो सारी बातें ठीक हैं। लेकिन मैंने केवल ब्रिटिश स्टैंड बताया कि ब्रिटिश पॉइंट ऑफ व्यू ये था कि वहाँ पर मार्शल लॉ लगा हुआ था और मार्शल लॉ लगा है तो सभा करने के लिए पहले परमिशन लेनी चाहिए। तो Gandhi ji का मतलब था कि परमिशन किस बात की, हम तो निहत्थी सभा कर रहे थे ना, हम कोई गोलियां तो चला नहीं रहे थे, तो गलत किया गया। तो बेसिकली ये जलियांवाला बाग में तो रविन्द्रनाथ टैगोर ने भी अपना नाइटहुड का टाइटल दे दिया और सुब्रमण्यम अय्यर ने अपना टाइटल दे दिया, Gandhi ji ने अपने सारे टाइटल वापस कर दिए जो उनको ब्रिटिश सरकार से मिले हुए थे। भारत के जितने बुद्धिजीवी थे सबको ये बात, किसी को ये बात पसंद नहीं आई। तो बात यह है कि Gandhi ji जब भारत में आए तो उन्होंने छोटे छोटे प्रयोग किए, सहयोगी से असहयोगी बन गए, और फिर जब उन्होंने देखा कि पब्लिक अभी नॉन वायलेंस में ट्रेंड नहीं है तो उन्होंने मास मूवमेंट को सस्पेंड कर दिया। ये Gandhi ji का डेवलपमेंट है। और इसके बाद Gandhi ji ने अब पहले तो खिलाफत कमेटी में शामिल हो गए, लेकिन बाद में वो खिलाफत का इशू खत्म हो गया तो Gandhi ji खिलाफत से अलग हो गए क्योंकि मुस्लिम सब साथ में थे ही नहीं। अब अब ये जो 20 से 30 का जो दशक है ये भारत के इतिहास में बड़ा क्रिटिकल है, क्योंकि इस समय रशियन रेवोल्यूशन हो चुका है, क्रांतिकारी जो विचार हैं वो दुनिया में बहुत तेजी से डेवलप हो रहे हैं, और Gandhi ji को कभी भी ये बात समझ में नहीं आई कि आप सिस्टम को बंदूक गोली के दम से पलट दीजिए, ये बात उनको कभी समझ में नहीं आई। तो जब समझ में नहीं आई तो रशियन रेवोल्यूशन भी उनको समझ में नहीं आया। जब रशियन रेवोल्यूशन उनको समझ में नहीं आया, लेकिन भारत में बहुत सारे लोग तो ऐसे थे जो Gandhi ji के विचारधारा से सहमत नहीं थे, तो वो तो कम्युनिस्ट हो रहे थे लगातार, और बहुत सारे जो क्रांतिकारी थे उन पर भी समाजवाद का और कम्युनिज्म का बहुत गहरा इफेक्ट था। तो 20 से 30 का जो दशक है इसमें चूंकि Gandhi ji कोई मूवमेंट बड़ा लॉन्च नहीं कर पाए, मास मूवमेंट को नहीं चला पाए, क्योंकि अब तो कांग्रेस की बागडोर Gandhi ji के हाथ में थी ना, मास मूवमेंट नहीं चला पाए, तो इसीलिए इस बीच में बहुत सारी क्रांतिकारी गतिविधियां भी हुई, बहुत सारी बंदूक गोली की राजनीति भी हुई, बहुत सारा कम्युनिज्म भी हुआ, और बहुत बहुत सारा बहुत सारी ऐसी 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 चीज़ें हुई जो जिनका हिंसा से कोई बहुत कनेक्शन नहीं था, जो हिंसात्मक गतिविधियों पर आधारित थे और उस रा, वो रास्ता गलत है ऐसा मैं नहीं कह रहा, वो दूसरा रास्ता सिर्फ ऐसा कह रहा हूँ। तो उस, उस तरह करके, उस तरह करके वो भारत को आज़ाद कराना चाहते थे और उनका रिपब्लिकन इंडिया का आइडिया था, लेकिन वो गांधीनियन आइडिया नहीं था, ये मेरा मतलब है। तो Gandhi ji ने इस तरह से ये बाइकॉट का प्रोग्राम चलाया और स्वदेशी का प्रोग्राम चलाया और ये जो non cooperation movement था इसके जो एम्स एंड ऑब्जेक्टिव थे वो तो यही थे कि स्वराज तुरंत मिल जाए। Gandhi ji ने कहा था एक साल में स्वराज मिल जाएगा, तो स्वराज वो लेना चाहते थे, लेकिन वो स्वराज मिल नहीं पाया क्योंकि चौरी चौरा के इंसिडेंस की वजह से उन्होंने इसको सस्पेंड कर दिया। अब बात आता है कि non cooperation movement का इम्पैक्ट क्या रहा। पहला तो इम्पैक्ट देखिए यही है कि ये जो नेशनल मूवमेंट, इसने इंडियन मूवमेंट को नेशनल मूवमेंट बना दिया, पहली बात। दूसरी बात, लोगों के बीच में बहुत सारा कॉन्फिडेंस डेवलप हो गया। अभी तक मास पब्लिक जो थी, पब्लिक जो थी वो कनेक्टेड नहीं थी। पब्लिक तिलक, पब्लिक जो थी वो, पब्लिक जो थी वो तिलक, तिलक के मूवमेंट में थोड़ा बहुत कनेक्टेड थी, लेकिन बहुत ज़्यादा कनेक्टेड नहीं थी। तो बात यह है कि कांग्रेस का जो कैरेक्टर है, कांग्रेस का जो कैरेक्टर है वो बदल गया। कांग्रेस का कैरेक्टर अब रेवोल्यूशनरी हो गया। कांग्रेस अब एक रेवोल्यूशनरी पार्टी की तरह एक्ट करने लगी और साथ में हिंदू मुस्लिम यूनिटी को उसने बढ़ाया और सोशल रिफॉर्म्स को बढ़ावा दिया। साथ में इसने हर तरह से नेशनलिज्म को बढ़ाने की कोशिश करी। ये सारी बातें मैं डिस्कस कर चुका हूँ। तो देखिए, कुल मिलाकर के एक मास मूवमेंट क्रिएट हुआ, इंडिया में पॉलिटिकल अवेयरनेस आई, इंडिया में वो रास्ते अपनाए गए, जैसी भीड़ देखी गई non cooperation movement में वैसी भीड़ इसके पहले नहीं देखी गई। लेकिन ये मूवमेंट अपने स्वराज के एम में सक्सेसफुल नहीं हो सका। इसने बस इतना किया कि इंडिया में पॉलिटिक्स का एक बहुत बड़ा मंच खड़ा कर दिया, जिसने आगे के लिए प्लेटफॉर्म तैयार कर दिया। तो इसके आगे की बातें हम लोग नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। Thank you.